हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success Path. आज की इस वीडियो में हम बिल्डिंग मटेरियल की जो हमारी One Liner Question की सीरीज चल रही है उसमें हम नेक्स्ट चैप्टर को कवर करने वाले हैं। आज का हमारा चैप्टर है ferrous and non ferrous metals, यानी कि लौह तथा अलौह धातु। इससे रिलेटेड जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे होंगे सभी को हम वन लाइनर के सीरीज में देखेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप पीछे की वीडियो नहीं देखे हैं तो बिल्डिंग मटेरियल के One Liner Question की प्लेलिस्ट से जाके आप पीछे की सभी वीडियो देख सकते हैं। तो यदि अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो हमारे Competitive Exam के बारे से इंपॉर्टेंट है तो उसको हम देख लेते हैं। वे धातुएं जिनमें मुख्य अवयव लोहा होता है वो क्या कहलाती है? तो जिनमें आपका मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होता है अगर लोहा है तो हमारी लौह धातु कहलाएंगी। जिस धातु में आपकी मुख्य अवयव लोहा है वो धातु हमारी लौह धातु कहलाती है। नेक्स्ट हमारा है लौह धातुओं के मुख्य घटक हैं। तो इसके मेन कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं? कच्चा लोहा, ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, इस्पात और मिश्र धातु, ये सभी आपके लौह धातुओं के मुख्य घटक हैं। नेक्स्ट हमारा है लौह धातुओं में विभिन्न भौतिक गुण होते हैं, कौन कौन से? उनमें उपस्थित कार्बन के अनुसार। तो लौह धातु में विभिन्न भौतिक गुण होते हैं तो किसके कारण होते हैं? तो उनमें उपस्थित जो कार्बन होता है उसके अनुसार उनमें भौतिक गुण होते हैं। नेक्स्ट हमारा है वे धातुएं जिनमें लोहे का अंश नहीं होता या बहुत कम मात्रा में लोहे का अंश होता है वो क्या कहलाते हैं? तो हमारे अलौह धातुएं कहलाएंगे। जैसे कि आपका इस चैप्टर का नाम ही है ferrous and non ferrous metals, तो जिस धातु में आपके लोहे की ज़्यादा मात्रा होगी वो आपकी लौह धातुएं कहलाएंगे, और जिस धातु में आपकी लोहे की मात्रा नहीं होगी और बिल्कुल नौ के बराबर होगी, बहुत कम मात्रा होगी, उसको हम अलौह धातुएं बोलते हैं। तो ferrous and non ferrous metal का मतलब यही होता है। नेक्स्ट हमारा है लौह धातुओं के उदाहरण हैं मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमेनाइट, पायराइट, साइड्राइट इत्यादि। ये सभी लौह धातु हैं। इसका मतलब क्या है कि इसमें आपके लोहे की जो मात्रा होगी वो आपकी ज़्यादा होगी। नेक्स्ट हमारा है लोहे का अशुद्ध रूप है। लोहे का अशुद्ध रूप क्या है आपका? कच्चा लोहा, पिग आयरन जिसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा है कच्चा लोहा पाया जाता है अपरिष्कृत व अशुद्ध रूप में। कच्चा लोहा हमारा अपरिष्कृत और अशुद्ध रूप में पाया जाता है। नेक्स्ट हमारा है कच्चे लोहे का संगठन है पंचानवे परसेंट लोहा व चार से पाँच परसेंट कार्बन। ये आपका कंपोजिशन है कच्चे लोहे का, उसमें पंचानवे परसेंट आपका लोहा होता है और चार से पाँच परसेंट आपका कार्बन होता है। नेक्स्ट हमारा है कच्चे लोहे का गलन ताप है, तो इसका गलन ताप आपका है बारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट हमारा है कच्चा लोहा होता है भंगुर व कठोर। कच्चा लोहा आपका ब्रिटल होता है और हार्ड होता है। नेक्स्ट हमारा है लोहे का शुद्धतम रूप है, तो लोहे का शुद्धतम रूप आपका पिटवा लोहा है, इसको हम राट आयरन बोलते हैं। ये आपका इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा है लोहा बनाने में प्रयोग होने वाली भट्टी होती है, तो ढलवा लोहा में जो बनाने के लिए प्रयोग भट्टी होती है उसको हम कपोला भट्टी बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहे का गलनांक होता है, तो इसका गलनांक आपका होता है बारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहे में कार्बन की मात्रा कितनी होती है, तो दो से चार परसेंट। जो लोहे में आपकी कार्बन की मात्रा पूछी जाती है वो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहा प्रयोग किया जाता है मैनहोल, मशीन और बाथरूम के जोड़ों इत्यादि में हम ढलवा लोहे का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहे के ठंडा होने के आधार पर इन्हें वर्गीकृत किया जा सकता है। इसको ठंडा होने के आधार पर इसको हम तीन प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं, धूसर ढलवा लोहा, सफेद ढलवा लोहा और विचित्र ढलवा लोहा, ये इनके तीन प्रकार हैं। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहे में होता है विरोधी संक्षारक गुण, ढलवा लोहे में आपका विरोधी संक्षारक गुण होता है। नेक्स्ट हमारा है सफेद ढलवा लोहे में अशुद्ध के रूप में होता है क्या, कार्बाइड। सफेद ढलवा लोहा जो होता है उसमें अशुद्धि के रूप में आपका कार्बाइड होता है। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहा होता है भंगुर यानी कि ब्रिटल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक समय में ढलवा लोहे को गलाया जाता है, विद्युत अधिष्ठापन भट्टी या विद्युत ताप भट्टी में हम ढलवा लोहे को गलाते हैं। नेक्स्ट हमारा है इस्पात में कार्बन की मात्रा बढ़ाने पर क्या होता है, इसकी तन्यता घटेगी। जब हम इस्पात में कार्बन की मात्रा बढ़ा देंगे तो इसकी जो तन्य तन्यता होती है, डक्टिलिटी होती है, वो आपकी डिक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट हमारा है धूसर ढलवा लोहे का संगठन होता है, तो इसमें इसका कंपोजिशन क्या होता है, इसमें कार्बन की मात्रा दो ढाई से चार परसेंट होती है, सिलिकॉन आपका एक से तीन परसेंट और लोहा होता है। नेक्स्ट हमारा है सफेद ढलवा लोहे का संगठन है, इसका आपका कंपोजिशन क्या है, कार्बन की मात्रा दो से ढाई परसेंट, सिलिकॉन आपका एक से तीन परसेंट और इसमें लोहा होता है। नेक्स्ट हमारा है ढलवा लोहे की संरचना होती है क्रिस्टलीय संरचना, ढलवा लोहे की जो संरचना होती है वो क्रिस्टलीय होती है। नेक्स्ट है पिटवा लोहे में कार्बन की मात्रा बहुत कम होती है, कितनी होती है, जीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट इसमें आपकी कार्बन की मात्रा होती है। रॉट आयरन में जो आपका एग्जाम में पूछा जाता है। पिटवा लोहा सहायता किसकी सहायता से बनाया जाता है, तो परावर्तनी भट्टी की सहायता से पिटवा लोहा आपका बनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा है पिटवा लोहा बनाने में सम्मिलित विधियां हैं शुद्धिकरण, विलोना, निपीड़न एवं बेलना, ये आपकी पिटवा लोहा बनाने में सम्मिलित विधियां हैं। नेक्स्ट हमारा है पिटवा लोहा होता है कठोर, लचीला, तन्य, जंग प्रतिरोधक और आसानी से वेल्ड किया जाने वाला, ये सभी गुण आपके किसमें होते हैं, पिटवा लोहे में होते हैं। नेक्स्ट हमारा है लौह अयस्क में, लौह अयस्क में से मिट्टी हटाने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम परिधान यानी कि ड्रेसिंग बोलते हैं, जो लौह अयस्क होता है उसमें से मिट्टी हटाने की प्रक्रिया को। नेक्स्ट हमारा है पिटवा लोहे के उत्पाद हैं रिवेट, कील, तार, जंजीर, रेल, रेलवे में युग्मन, नट व बोल्ट इत्यादि, ये सभी आपके पिटवा लोहे के उत्पाद हैं।
रॉट आयरन के। नेक्स्ट हमारा है इस्पात। स्टील से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं। लोहे और कार्बन के मिश्रण को क्या कहा जाता है? तो इसी को हम इस्पात बोलते हैं, लोहे और कार्बन के मिश्रण को। नेक्स्ट हमारा है इस्पात में होता है क्या? उच्च तनन सामर्थ्य। इस्पात में आपका उच्च तनन सामर्थ्य होता है। इस्पात में कार्बन की मात्रा होती है डेढ़ परसेंट तक, वन पॉइंट फाइव परसेंट तक आपकी इस्पात में कार्बन की मात्रा होती है। नेक्स्ट हमारा है इस्पात में कार्बन की मात्रा के आधार पर इस्पात को वर्गीकृत किया जा सकता है तीन पार्ट में, निम्न कार्बन या मृदु इस्पात, मध्यम कार्बन इस्पात और उच्च कार्बन इस्पात। नेक्स्ट हमारा है मृदु इस्पात में कार्बन की मात्रा होती है zero point two five percent तक। मध्यम कार्बन इस्पात में कार्बन की मात्रा जीरो पॉइंट टू फाइव से जीरो पॉइंट सेवन जीरो परसेंट तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उच्च कार्बन इस्पात में कार्बन की मात्रा होती है जीरो पॉइंट सेवन जीरो से वन पॉइंट फाइव परसेंट तक। नेक्स्ट है इस्पात का प्रयोग किया जाता है औजार, मशीन, मोटर इंजन, तार, रेल, भवन और पुल इत्यादि में, इन सभी में आपका इस्पात का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा इस्पात की विशेषताएं। इस्पात की जो जो विशेषताएं हैं उन सभी को हम देख लेते हैं। इस्पात का घनत्व होता है, डेंसिटी उसकी कितनी होती है seven point eight seven two into ten to the power three K G per metre cube. ये आपकी इस्पात की डेंसिटी है, डेंसिटी ऑफ स्टील। नेक्स्ट हमारा है इस्पात का प्रत्यास्था मापांक, इनकी इलास्टिक मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितनी होती है तो 201 गीगा पास्कल इनकी इस्पात की प्रत्यास्था गुणांक इनका मापांक होता है। नेक्स्ट हमारा है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर इस्पात का तापीय प्रसार कितना होता है, इसका थर्मल एक्सपेंशन तो आपका ग्यारह दशमलव सात into ten to the power minus six per degree centigrade, ये आपका बीस डिग्री सेंटीग्रेड पर इस्पात का तापीय प्रसार है। नेक्स्ट हमारा है इस्पात की विशिष्ट ऊष्मा, तो इसकी विशिष्ट ऊष्मा होती है चार सौ छियासी जूल पर केजी केल्विन। नेक्स्ट हमारा है इस्पात का तनन सामर्थ्य है, तो इस्पात का तनन सामर्थ्य आपका पाँच सौ पैंसठ मेगा पास्कल है। ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। गर्म बेलनाकार इस्पात की नम्यता सामर्थ्य है तीन सौ दस मेगा पास्कल, ये गर्म बेलनाकार इस्पात की नम्यता सामर्थ्य है। नेक्स्ट हमारा है इस्पात का तापीय प्रसार गुणांक है तो बारह दस बारह into ten to the power minus six per degree centigrade, ये आपका इस्पात का तापीय प्रसार गुणांक है। कि वीडियो आपको कैसी लग रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। यदि वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। नेक्स्ट हमारा है अलौह धातु यानी कि Non-Ferrous Metals. अब इससे रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन बनते हैं उसको हम देख लेते हैं। इसमें आपका आ जाता है एल्यूमिनियम। Non-Ferrous Metal किसे बोलते हैं? जिसमें आपकी लोहे की मात्रा बहुत कम हो उसको हम Non-Ferrous Metal बोलते हैं। तो एल्यूमिनियम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उसको हम देखते हैं। एल्यूमिनियम मुख्यतः पाया जाता है इसमें बॉक्साइट में। एल्यूमिनियम का रंग होता है नीला सफ़ेद, ये एल्यूमिनियम का रंग होता है नीला सफ़ेद। एल्यूमिनियम गुण रखता है जंग प्रतिरोधक, उच्च तन्यता और भार में हल्का, ये आपका गुण है एल्यूमिनियम का।
एल्यूमिनियम होता है विद्युत और उष्मा का अच्छा सुचालक। नेक्स्ट हमारा है एल्यूमिनियम का प्रयोग किया जाता है घरों में यूटेंसिल्स बनाने में, विद्युत तार बनाने में और एयरक्राफ्ट उद्योग में एल्यूमिनियम का प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट हमारा है कॉपर, Non-Ferrous Metal में। तो कॉपर होता है आपका जंग प्रतिरोधक, कॉपर आपका जंग प्रतिरोधक होता है। कॉपर की तापीय चालकता होती है उच्च, इनकी तापीय चालकता आपकी हाई होती है। कॉपर होता है तन्य यानी कि डक्टाइल होता है नेचर में। नेक्स्ट हमारा है कॉपर का गलनांक है, कॉपर का गलनांक 1080 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कॉपर का घनत्व कितना होता है, डेंसिटी ऑफ कॉपर, तो 8960 केजी पर मीटर क्यूब इनकी डेंसिटी होती है। कॉपर का प्रयोग किया जाता है विद्युत तारों में, विद्युत तारों में हम कॉपर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारा Non-Ferrous Metal में है लेड। तो लेड से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। लेड मुख्यतः पाया जाता है सल्फाइड के रूप में, लेड आपका सल्फाइड के रूप में पाया जाता है। लेड का रंग होता है तो भूरा नीला अथवा भूरा धूसर इनका लेड का रंग होता है। लेड का विशिष्ट गुरुत्व होता है तो इनकी विशिष्ट गुरुत्व है 7.1। लेड का गलनांक है, लेड का गलनांक आपका होता है 360 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट हमारा लेड का घनत्व यानी कि डेंसिटी ऑफ लेड, तो 11340 केजी पर मीटर क्यूब आपकी लेड की डेंसिटी है। नेक्स्ट हमारा लेड गुण रखता है। लेड में कौन कौन से गुण होते हैं, तो मुलायम, भारी, लचीला, जंग प्रतिरोधक आदि, ये सभी गुण आपके लेड में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेड का प्रयोग किया जाता है वाटर पाइप बनाने में, इलेक्ट्रिक केबल बनाने में, अम्लीय टैंकों में और छत आवरण में आदि में लेड का प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट हमारा है टीन, ये भी आपका Non-Ferrous Metal में आता था। नेक्स्ट टीन पाया जाता है आपका ऑक्साइड के रूप में, टीन हम टीन हमारा ऑक्साइड के रूप में पाया जाता है। पीले रंग के साथ पाए जाने वाले सफेद धातु को कहा जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, टीन बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा टीन का गलनांक है तो 240 डिग्री सेंटीग्रेड टीन का गलनांक है। टिन में गुण होता है आघातवर्धनीयता और तन्यता, ये दोनों गुण आपके होते हैं टिन में। टिन का प्रयोग किया जाता है कॉपर और ब्रास के टिनन में, यूटेंसिल्स व तारों में, यहाँ पर हम इनका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारा है जिंक। जिंक का मुख्य अयस्क है ब्लेंड और कोलामाइन, ये दोनों मुख्य अयस्क हैं जिंक के। जिंक होता है नीला सफ़ेद धातु, जिंक का गलनांक है 420 डिग्री सेंटीग्रेड। जिंक के गुण कौन कौन से हैं, उच्च जंग प्रतिरोधकता, उच्च प्रवाह और निम्न गलनांक, ये आपके जिंक के गुण हैं। जिंक का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, तो बेलनाकार सीटें बनाने में, गैल्वेनाइज्ड तार बनाने में और कील बनाने में हम जिंक का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारा है निकिल। तो निकिल होता है आपका एक सफ़ेद धातु, इस निकिल हमारा होता है। निकिल का गलनांक होता है 1450 डिग्री सेंटीग्रेड। निकिल का घनत्व आपका 8908 केजी पर मीटर क्यूब, ये आपका निकिल का घनत्व है। बैकेलाइट का उपयोग किया जाता है कुचालक पदार्थ के रूप में, हम बैकेलाइट यानी कि इंसुलेटिंग मटेरियल के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा है, बुलेट प्रूफ शीशा बना होता है मोटे शीशे और सैंडविच परत से, जो कि होता है आपका उच्च शक्ति प्लास्टिक।
तो यहाँ से आपको दो क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं। बुलेट प्रूफ जो शीशा बना होता है किससे बना होता है? मोटे शीशे और सैंडविच परत से बना होता है, जो कि क्या होता है, उच्च शक्ति प्लास्टिक होता है, यानी कि हाई स्ट्रेंथ प्लास्टिक होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। ऐसे ही वीडियोज आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर बात करेंगे, जो भी आपका बिल्डिंग मटेरियल का अभी एक चैप्टर आपका बचा हुआ है तो उसको हम कवर कर लेंगे। उसके बाद से आप कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट जो हमारा सब्जेक्ट होगा किस सब्जेक्ट के ऊपर हम वीडियो स्टार्ट करेंगे, जो भी हमारा One Liner Question की सीरीज है किस सब्जेक्ट।